असम के लोगप्रियो और उर्द्यावान मुख्य मंत्री श्री जमंता पुष्वा सर्मा जी केंद्रियम मंत्री मंडल में मेरे वरिश्ट सहयोगी स्री सर्वानन सोनवाल जी स्री रामेश्वर तेली जी देश के विकास में अहम योगदान देने वाले स्री रतन टाटा जी असम सरकार में मंत्री स्री केशो महंता जी अजन्ता नियोग जी अतुल बोरा जी और इसी धर्ती के संतान और भारत के न्याई जगत को जिनोंने उत्तम से उत्तम सेवाएं दी और आज कानून बनाने की प्रक्रिया में संसत में हमेरे साथ दे रहे रिमान रंजन गोगाई जी तिस संसत गान विद्धाय गान और मेरे पैरे भाई और बहनों पुठो मोटे मौई रंगा अली भी हो आरो अशोमिया नौवब और खोष सुबेच्छा जुनाईस उत्सावार उमंग के इस मौसम में असम के विकास की धारा को और गती देने का है मुझे भी आपके उस उमंग के साथ जुड़ने का आउसर मिला है आज इस अइतिहासी नगर से मैं असम्या गवरव असम के विकास में अपना योगदान देने वाली यहां की सभी महान संतानों का स्मरन करता हूँ और आदर पुर्वर उन सब को नमन करता हूँ साथियों भारत रत्ना बुपेन हजारिकाजी का गीत है बोहाग माठो एटी रूतु नौए नोहोए बोहाग एटी मा असमिया जातिरी आयूश रेखा गोनो जियनो रेखा असम की जीमन रेखा को अमीट और प्रखर बनाने के लिए हम दिन रात आपकी सेवा करने का प्रयास करते रहते हैं इसी संकल्प के साथ बार बार आपके बीच आने का मुख मन करता है असम आज शांति के लिए विकास के लिए एक जूट होकर उत्सा से भरा हुआ है और मैंने भी थोड़ी देर पहले ही कार्वी अंगलोंग मैं देखा और मैं अनुभव कर रहा था क्या उमंग क्या उत्सा क्या सपने क्या संकल्प साथियों थोड़ी देर पहले मैंने डिब्रुगर्ड में नए बने कैंसर हस्पताल और वहाँ बनी स्विधाओं को भी देखा आज यहां असम के साथ नए कैंसर हस्पतालों का लोकारपन किया गया है एक जमाना था साथ साल में एक अस्पताल खुल जाए तो भी बहुत बड़ा उत्सव माना जाता था आज वक्त बदल चुका है एक दिन में एक रहज में साथ अस्पताल खुल रहे हैं और मुझे बताया गया कि तीन और कैंसल अस्पताल आने वाले कुछ महिनों में तैयार हो जाएंगे आपकी सेवा में इनके अलावा आज राज्य के साथ नए आदूनिक अस्पतालों का निर्मान कारिय भी प्रारम हो रहा है इन अस्पतालों से असम के अनेक जिलों में अब कैंसर के इलाज की सुविदा और बड़ेगी अस्पताल आविशक तो है और सरकार बना भी रही है लेकिन मैं जरा कुछ उल्टी ही शुब कामना देना चाहता हूँ अस्पताल आपके चरों में है लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि असाम कोई लोगों के जिन्दगी में अस्पताल जाने का मुसीबत आ जाए मैं आप सब के स्वास्त की कामना करता हूँ आपके परिवार के किसी को भी अस्पताल जाना न पड़े और मुझे खुसी होगी कि हमारे सारे नए बनाए अस्पताल खाली ही रहे लेकिन अगर आवसकता पड़ जाए कैंसर के मरीजों को असुविदा के खानव मौत से मुकामला करने की नौबत नहीं आनी चाहिए और इसलिए आपकी सेवा के लिए भी हम तयार रहेंगे भाई और भेनो असम में कैंसर के इलाद के लिए इतनी विश्तरत इतनी व्यापक बवस्ता इसलिए अहम है क्योंकि यहां बहुत बड़ी संख्या में कैंसर डिटेक्ट होता रहा है असम ही नहीं नौर्थ इस्ट में कैंसर एक बहुत बड़ी समच्या बन रहा है इससे सबसे अधिक प्रभावी हमारे गरीब परिवार होते हैं गरीब भाई बैन होते हैं हमारे मद्दंबर के परिवार होते हैं कैंसर के इलाज के लिए कुछ साल पहले तक यहां के मरीजों को बड़े बड़े शहरों में जाना पड़ता था और इसके कारण एक बहुत बड़ा आर्थिक बोच गरीब और मिडल क्लास परिवारों पर पड़ता था गरीब और मिडल क्लास की परिशानी को दूर करने के लिए बीते पांच-छे सालों से जो कदम यहां उठाए गए हैं उसके लिए मैं पूर्व मुख्यमंत्री सर्वानन सोनवाल जी को और वर्थमान मुख्यमंत्री हेमंता जी और टाटा ट्रस को बहुत बहुत साधुबाद देता हूँ बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ असम Cancer Care Foundation के रूपे कैंसर के रास्त अस्ते और प्रभावी इलाज का इतना बड़ा नेटवर्क अब यहां तयार है यह मानवता की बहुत बड़ी सेवा है साथियों असम सहीर पूरे नौर्थिस्ट में कैंसर की इस बहुत बड़ी चुनोती से निपटने के लिए केंद्र सरकार भी निरंतर कोशिश कर रही है राजदानी गुहाटी में भी कैंसर ट्रिक्वेंट से जुड़े इंफ्रास्टेक्टर को ससक्त किया जा रहा है इस साल के बजेट में नौर्थिस्ट के विकास के लिए पंद्रा सो करोड रुपी एक विशेष योजना पी-एम डिवाइन में भी कैंसर के इलाज पर फोकस किया गया है इसके तहट कैंसर के इलाज के लिए एक डेडिकेटेड फैसिलिटी गुहाटी में तयार होगी भाई योर बैनो कैंसर जैसी गंबीर बिमारिया एक परिवार के रुप में और एक समाज के रुप में हमें भावनात्पक रुप से और आर्थिक रुप से कमजोर करती है इसलिए बिते साथ आठ साल से देश में स्वास्त को लेकर बहुत बड़े और व्यापक रुप से काम किया जा रहा है हमारी सरकार ने साथ विशनों पर या एक कहसे देखते है स्वास्त के सब तरुशियों पर फोकस किया है पहली कोशिज यह है कि बिमारी की नौबती नहीं आए इसलिए प्रिवेंटिव हेल्ट केर पर हमारी सरकार ने बहुत जोड दिया है ये योग फिटनेस स्वच्छता ऐसे कई कारकम इसके लिए चल रहे है दूसरा अगर बिमारी हो गई तो शुरुवात में ही पता चल जाए इसके लिए देशभर में नए ट्रेस्टिंग सेंटर बनाए जा रहे है तीसरा फोकस यह है कि लोगों को घर के पास ही प्रात्विक उपचार की बहतर सुविदा हो इसके लिए प्राइमरी हिल सेंटरों को पूरे देश में वेलनेस सेंटर के रूपे एक नई ताकत के साथ उसका एक नेटवर्क आगे बढ़ाया जा रहा है चोथा प्रयास ए है कि गरीब को अच्छे से अच्छे स्पताल में मुप्त इलाज मिले इसके लिए आईश्मान भारत जैसी योजनाओं के तहट पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज आज भारत सरकार के तरफ से दिया जा रहा है साथियो हमारा पांचवा फोकस इस बात पर है कि अच्छे इलाज के लिए बड़े बड़े शहरोपन निर्भरता कम से कम हो इसके लिए हेल्थ इंफ्रास सेक्टर पर हमारी सरकार अभूत पुर्वन निवेश कर रही है हमने देखा है कि आजाजी के बाद से ही थोड़ी सी भी तबियत बिगड़े तो बड़े शहर भागो यही होता रहा है लेकिन 2014 के बाद हमारी सरकार इस्तिती को बदलने में जूटी हुई है साल 2014 से पहले देश में सिर्फ साथ एम से इस में से भी एक दिल्ली वालों को छोड़ दे तो कहीं MBBS की पढ़ाई नहीं होती थी कहीं OPD नहीं लगती थी कुछ अधूरे बने पड़े थे हमने इन सभी को सुधारा और देश में सोला नए एम्स गोशित किये एम्स गुहाटी भी इनी में से एक है हमारी सरकार देश के हर जीले में एक medical college जुरूर हो इस लक्ष पर काम कर रही है 2014 से पहले देश पे 377 medical college थी अब इनकी संख्या बढ़कर करीब करीब 600 ता 600 तक पहुँच रही है साथ को हमारी सरकार का छट्था फोकस इस बात पर भी है कि डॉक्टरों की संख्या को जादा से जादा बढ़ाया जाए बीते साथ साल में MBBS और PG के लिए 70,000 से जादा नई सीटे जुड़ी है 70,000 हमारी सरकार ने 5,000,000 से जादा आयूस डॉक्टर्स को भी एलोपेथिक डॉक्टरों के बराबर माना है इससे भारप में डॉक्टर और मरीजों के बीच रेशियो में भी सुधार हुआ हाली में सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है सरकार ने तय किया है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में पच्चास प्रतीसद सीटों पर उतनी ही फी ली जाएगी जितनी किसी सरकारी मेडिकल कॉलेज में ली जाती है इसका फाइदा हजारों नव जवानों को मिल रहा है देश को आधाती के बाद जितने डॉक्टर मिले हमारी सरकार के प्रयासों से अब उससे भी जादा डॉक्टर अगले दस वर्त में मिलने जा रहे है साथियो हमारी सरकार का सात्वा फोकस स्वास्त सेवाओं के डिजिटाइजेशन का है सरकार की कोशिज है कि इलाज के लंबी लंबी लाइनों से मुक्ति हो इलाज के नाम पर होने वाली दिक्कतों से मुक्ति मिले इसके लिए एक के बाद एक योजना ये लागू की गई है कोशिज ये है कि केंदर सरकार की योजनाओं का लाब पूरे देश के नागरिकों को देश में कहीं भी मिल सके इसके लिए कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए यही बन नेशन वर्ड हेल्ड की भावना है इसी ने सो साल की सबसे बड़ी महावारी में भी देश को संबल दिया चुनोती से निपटने की ताकत दी ताथ क्यों केंदर सरकार की योजनाओं देश में कैंसर के इलाज को सुलब और सस्ता बना रही है एक और महत्तपुन काम हमारी सरकार ने देने किया है गरीब का बेटा बेटी भी डॉक्टर क्यों न बन सके गाउं में रहने वारा बच्चा भी जिसको जिन्दगी में अंग्रेज में पढ़ाई का मोका नहीं मिला वो डॉक्टर क्यों न बन सके और इसलिए भारत सरकार उस दिशा में आगे बढ़ रही है कि जो अपनी मात्र भाषा में स्थानी भाषा में मेडिकल एजुकेशन करना चाहते हैं उनके लिए भी सरकारे सुविदाएं खड़ी करें ताकि गरीब का बच्चा भी डॉक्टर बन सके बीते वर्सों में कैंसर के अने को ऐसी जरुरी दबाएं हैं जीन की कीमतें लगबग आदी हो गई है इससे हर साल कैंसर मरीजों के लगबाग एक हजार करोड रुपिये बच रहे हैं प्रधान मंत्री जन अउसदी कैंद्रों के माध्यम से नउसो से ज़्यादा दवाएं सस्ते में उपलब्द हो जो दवाएं सो रुपिये में मिलती हैं वो दस रुपिया बिस रुपिय में मिल जाए इसका प्रबंद किया गया है इन में से अनोग दवाएं कैंसर के इलाज से भी जुड़ी हुई है इन सुविदाओं से भी मरीजों के सैंकडो करोड रुपिये बच रहे हैं किसी परिवार में बुजुर्ग माबाप हो डायबिटिस जैसी बिमारी हो तो मद्यम बर गनिम्लमद्यम परिवार का महने का हजार पंद्रा सो दो हजार रुपिय दवाई का खर्चा होता है जनवसजी कैण्र में वो खर्चा असी नबे सो रुपिये में पूरा हो जाता है ये चिंता हमने की है यही नहीं आईशमान भारत योजना के तहट लाप पाने वालों में बहुत बड़ी संख्या में कैंसर के पेसंस है जब ही योजना नहीं थी तो बहुत सारे गरीब परिवार कैंसर के इलाज से ही बचते थे वो सोते थे कि अगर मैं अस्पताल जाओं तो बेटे के लिए करज करना पड़ेगा और इस करज मेरे बच्चों को भूगतना पड़ेगा बूढे माबाप मरना पसंद करते थे लेकिन बच्चों पर बोज बनना पसंद नहीं करते थे अस्पताल नहीं जाते थे इलाज नहीं करवाते थे गरीब माबाप अगर इलाज के अफ़ाओं में मरें तो फिर हम किस काम के लिए बिशे इस नुप्ते हमारी माता है बेहने वो तो इलाज ही नहीं करवाती थी वो देखती थी कि इलाज के लिए करज लेना पड़ता है गर और जमीन बेचनी पड़ती है हमारी माताओं बेनों बेटियों को इस चिंता से भी मुक्ति करने का भी काम हमारी सरकार ने किया भाई और बेनों आश्मान भारती हो जना से सिर्फ मुप्ति लाज ही नहीं मिल रहा है बलकि कैंसर जैसी गंबीर बिमारियों को शुरुआत में ही डिटेक्ट करने में भी मदद मिल रही है असम सहीट पुरे देश में जो हेल्टन वेलनेस सेंटर खुल रहे हैं उनमें पंदरा करोड़ से अधिक साथियों की कैंसर से जुड़ी जाज हो चुकी है कैंसर की स्थिति में तो यह बहुत जरूरी है कि जल्द से जल्द बिमारी का पता चले इससे बिमारी को गंबीर बनने से रोका जा सकता है साथियों देश में मेडिकल इंट्रसेक्टर को मजबूत करने का जो अभियान चल रहा है उसका लाब भी असम को मिल रहा है हमन्ताजी और उनकी टीम हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलने के राष्टिय संकल्ब के लिए प्रसंसरी प्यास कर रही है केंद्र सरकार ने ये सुनिशित किया है कि आक्सिजन से लेकर वेंटिलेटर्स तक सारी सुविदाएं असाम में लगातार बढ़ती रहे क्रिटिकल केर इंट्रस्टर्टर असम में तेजी से जमिन पर उतरे इसके लिए समसरकार ने बहतरीन काम करने की जिशा में अनेक कदम उठाए हैं भाई और बैनों कोरोना के संक्रमण से देश और दुनिया लगाता लड़ रही है भारत में टिका करन अभियान का दाइरा बहुत बढ़ गया है अब तो बच्चों के लिए भी अनेक वैक्षिन एप्रू हो गई है प्रिकोशन डोट के लिए भी अनुमती दे दी गई है अब ये हम सभी का दाइट तो है कि समय पर खुद भी टिका लगवाएं और बच्चों को भी ये सुरक्षा कवज दें साथियों के इंद्रोवर असम सरकार चाय भगानों में काम करने वाले लाखो परिवारों को बहतर जीवन देने के लिए पूरी इमानदारी से जुटी है मुप्तर आसन से लेकर हर गर जल योजना के तहत जो भी सुविदाएं हैं असम सरकार उनको तेजी से चाय भगानों तक पहुचा रही है सिक्षा और रोजगार के अवसरों को बहतर बनाने के लिए भी लगातार कोशिश की जा रही है विकास के लाप से समाज का कोई भी व्यक्ति कोई भी परिवार न छुटे ये हमारा प्रयास है ये हमारा संकल्प है महाई और भारत में विकास की जिज़दारा को लेकर हम चल रहे हैं उसमें जनकल्नियार के दाइरे को हमने बहुत व्यापक कर दिया है पहले सर्फ कुछ सब्सीडी को ही जनकल्नियार से जोड़ कर देखा जाता था इंफ्रास्टेक्टर के कनेक्टिविटी के प्रोजेस को बैलफेर से जोड़ कर नहीं देखा जाता था जबकि बहतर कनेक्टिविटी के अभाव में जन सुविदाओं की डिलिवरी बहुत मुश्किल होती है पिछली सभी की उस असादा अब धावणा को पीछे छोड़ कर अब देश आगे बढ़ रहा है आज आप देखते हैं कि असम के दूर सुदूर छेत्रों में सडके बन रही है ब्रह्म पुत्र पर पूल बन रहा है रेल नेटवर्क ससकत हो रहा है इन सबसे स्कूल, कॉलेज, अस्पताल जाना आसान हुआ है रोजी रोटी के अवसर खुल रहे हैं गरीब से गरीब को पैसे की बटत हो रही है आज गरीब से गरीब को मुबाइल फोन की सुविदा मिल रही है इंटरनेट से जोड़ा जा रहा है इससे उसे सरकार की हर सेवा प्राप्त करना आसान हुआ है ब्रस्ता चार से मुक्ती मिल रही है भाई और बैनो, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास की सोच के साथ हम असम और देश के विकास को गती देने में जुटे हैं हमारी कोशिज है कि असम की connectivity शसकत हो यहां investment के नए अवसर बने असम में निवेश के लिए अनेश संभावनाएं हैं इन संभावनाओं को हमें अवसरों में बदलना है चाय हो आर्गनिक खेती हो औल से जुड़े उद्योग हो या फिर tourism असम के विकास को हमें नई बुलंदी तक ले जाना है साथियों आज असम का मेरा वियात्रा मेरे लिए बहुत यादगार है एक तरफ मैं उन लोगों से मिलकर क्याया हूं जो बंबंदूप का रास्ता छोड़ करके शांती की राह पर विकास की धारा में जुड़ना चाहते हैं और अभी मैं आप लोगों के बीच में हूँ जो बिमारी के कारण जिन्द की चुओ मैं जूजना न पड़े उनके सुक शांती की ब्यवत्ता हो और उसमें आप लोग आशिरबात देने आए हैं बिहू अपने आप में सबसे बड़ा उमंग और उसम का तिवार और आज हजारों माता बेहनों ने मैं असम में बहुत सालों से आ रहा हूँ शाहिद ही कोई बिहू ऐसा हो जब मेरा उस समय आशाम का दोरा न हुआ हो लेकिन आज मैंने इतनी बड़ी तादाद में एक साथ माता और बेहनों को बिहू में जुमते हुए देखा मैं इस प्यार के लिए इस आशिरवात के लिए बिशेश करके आशाम की माताओं बेहनों को प्रणाम करता हूँ उनका रदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ साथियों एक बार फिर स्रिमान रतन चाहता जी खूद यहाँ पहुँचे उनका नाता चाह से शुरू हुआ और चाह तक विस्तृत हुआ है और आज आपके उत्तम स्वात के लिए भी वो हमारे साथ सरीक हुए है मैं उनका भी स्वागत करते हुए एक बार फिर आप सभी को ये अनेग नई सुविधाओं के लिए बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत बहुत धन्यवाद हुआ है